गुद मॉरिंग स्टुडेंट्स हमी अपनी टेक्स्ट बुक के थर्ड पार्ट से सोचल एंड पॉलिटिकल लाइट से फस्ट लेसन को फड़ चुके हैं पिछली वीडियो में और आज हमी सेक्ड लेसन को स्टार्ट करेंगे प्री जुडिस एंड डिस्क्रिमिनिशन जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है और ये आपके टेक्स्ट बुक का पेज नंबर 225 है तो आप इस लेसन में पढ़ेंगे प्री जुडिस और डिस्क्रिमिनेशन के बारे में प्री जुडिस और डिस्क्रिमिनेशन मतलब होता है बेज भाव जब आदमी के साथ किसी भी बात को लेकर के भेर भाव किया जाता है तो उसके साथ कैसे क्या होता है उसकी जो मेंटिलिटी होती है वो कैसे चेंज हो जाती है कैसे उस पर किस तरह से जो उसका रिजल्ट है वो सामने आता है इस lesson में हम ही इस बारे में पढ़ेंगे तो इसमें एक example दिया है Mansi's parents and grandparents are very unhappy Mansi के parents और grandparents जो थे वो बहुत ज़्यादा नाखुश थे Her uncle who lives in USA has just informed that वो नाखुश क्यों थे क्योंकि उसके uncle जो USA में रहते थे उन्होंने अभी अभी inform किया था कि he will be marrying a girl from Africa who is his colleague क्यों है अफरीका में रहने वाली एक लड़की से साधी करेगा जो उसके साथ काम कर दी है They have known each other for the past for years और वे एक दूसरे को पिछले चार साल से जानते हैं African auntie Mansi was too excited African auntie के बारे में सोच करके Mansi जो है बहुत ज़्यादा excited होती है But she was surprised लेकिन उसे हैरानी होती है When her grand mother cried out जब उसकी दादी मा चिलाई Why an African girl? के एक African लड़की ही क्यों? यानि के एक African लड़की के साथ साधी क्यों? Anil could have married an Indian girl who stays in America Anil एक Indian लड़की से भी तो साधी कर सकता है जो अमेरिका में रहती है I am sure this girl is due cunning and selfish मुझे पूरा विश्वास है कि ये लड़की चालाक और स्वार्थी होगी How can her new auntie be bad and selfish Just because she belongs to some other country तो मानसी सोचती है कि भई जो new auntie है वो बुरी और स्वार्थी कैसे हो सकती है सिर्फ इसलिए कि वो एक दूसरे देश की है मानसी wondered मानसी को हैरानी होती है Grandma has not even met her कि Grandma उससे कभी नहीं मिली है Why is she being so unfair और जब उससे वो मिली ही नहीं है तो फिर वो ऐसे unfair कैसे हो सकती है या उसके बारे में ऐसे अंदाजा कैसे लगा सकती है तो prejudice क्या होती है अब इसके बारे में हम पढ़ेगे Prejudice Like मानसी मानसी की तरह Have you also faced similar situation When people have expressed negative opinion कि आपने भी मानसी की तरह इस तरह की situation का सामना करना पड़ा होगा जब लोग जो हैं इस तरह की negative opinion जो हैं वो express करते हैं दूसरी लोगों के सामने दूसरों लोगों के बारे में Places के बारे में Things के बारे में Certain preconceived notion और वे पूरों कल्पना करते हैं ऐसी धार्णाओं के बारे में Any unfavorable opinion that is formed without knowing the actual facts is called a prejudice तो prejudice क्या होता है Any unfavorable opinion कोई भी unfavorable opinion जिसको हम बगेर सच्चाई को जाने बना लेते हैं आनि कि ऐसे धार्णा जो हमने बिना सच्चाई जाने वैसे ही बना ली उसको हम prejudice बोलते हैं Prejudice affects our behavior towards a person Prejudice जो है यह हमारे behavior को affect करती है किसी भी person के परती Based on a prejudice We may become unnecessarily unfair and rude to somebody अगर हम prejudice के बारे में Prejudice के आधार पर कोई भी काम करते हैं तो prejudice जो है वह हमें unnecessarily रूप से unfair और rude बना देती है किसी के परती This unfair treatment of people on the basis of prejudice is called discrimination और यह unfair treatment जो है लोगों का prejudice के आधार पर इसको हम discrimination बोलते हैं Prejudice जो होती है वो unfavorable opinion होती है Unfavorable opinion जिसको हम बिना fact को जाने हुए बिना सच्चाई को जाने हुए किसी के परती बना लेते हैं उसको तो हम prejudice बोलते हैं और discrimination भी इसी का हिस्सा होता है जब हम किसी भी आदमी के साथ prejudice के बेस पर कोई भी treatment करना शुरू कर देते हैं Unfair treatment उसको हम discrimination बोलते हैं Look at the following statements People in the cities lead a very comfortable life They are lazy and do not want to work hard सहरों में जो लोग रहते हैं वो एक comfortable life जीते हैं They are lazy and do not want to work hard वे बहुत आलसी होते हैं और ज्यादा मैनत भी नहीं करते फिर भी वो एक comfortable जीवन जो है वो जीते हैं People in the villages are superstitious And backward गाह में लोग जो हैं वो अनपढ होते हैं और पिछडे हुए होते हैं They are against any kind of development और वे उनका कारण यही होता है कि वो किसी भी development के विरुदे होते हैं All uneducated people are rude जितने भी uneducated people होते हैं वो सारे के सारे rude होते हैं निर्दई होते हैं या प्रमप्रां के आधार पर चलने वाले होते हैं Tradition का पॉलन करने वाले होते हैं We should not mix with the people who are very different from us कि हमें उन लोगों के साथ नहीं मिलना चाहिए जो हमारे से बिलकुल अलग हैं उत्पन होती हैं ये पर्टिकुलर इंसिडेंट से और परसन से Prejudice Prejudice is a very healthy attitude Prejudice जो है वह है unhealthy attitude होता है बिकार रवया होता है We should get rid of all kinds of prejudices हमें क्या करना चाहिए हर तरह की prejudice से छुटकारा पाना चाहिए and try to judge people only after interacting with them personally and positively और किसी भी आदमी के बारे में हमें तब ही अंदाजा लगाना चाहिए जब हम उससे interact कर लें यानि कि हम उससे मिलने जुलने के बाद ही उसके बारे में अंदाजा लगाते हैं कि भई ये आदमी किस तरह का है फिरह kinds of prejudice Prejudice की kinds क्या होती है सबसे पहले जेंडर जेंडर के आदार पर prejudice मानी जाती है भेद भाव किया जाता है कैसे होता जेंडर के आदार पर Women face a lot of prejudice at home जो औरते होती हैं गर पर उनके साथ ही बहुत ज़्यादा भेद भाव होता है उनको काफी prejudice का सामना करना पड़ता है and sometimes even at the workplace और कई बार तो workplace जो है वहाँ पर भी उनको इसका सामना करना पड़ता है prejudice का सामना करना पड़ता है on the basis of such prejudice इस तरह की prejudice के आधार पर they are subjected to discrimination उनके साथ बेद भाव भी किया जाता है even today in many parts of the world women are not treated as per with men आज भी संसार के बहुत सारे हिस्से ऐसे हैं आज भी बहुत से स्थान ऐसे हैं जहां पर फुर्सों की तुलना में बहुत ज़्यादा prejudice जो हैं वो लगाई गई हैं बहुत सारे जो बंदन हैं या बहुत सारी जो उनकी काम करने के जो तरीके हैं उन पर रोक की लगाई गई है उसके बाद है इन मैनी प्लेसिज दे आर स्टिल कॉंसिडर्ड सॉल्ली एज हॉम्मेकर्स तो इसमें क्या है कि बहुत से स्थान ऐसे हैं जहां पर स्टिल कॉंसिडर्ड सॉल्ली एज हॉम्मेकर्स ओर्टों को केवल हॉमेकर्स जो है वो माना जाता है सॉल्ली मितलब पूरी तरह से एक हॉम्मेकर माना जाता है and are denied right to education और आज भी ओर्टों को education से वन्चित रखा जाता है In some parts, some places, there are raised rules on what women can or cannot do बहुत से स्थानों पर अब भी बहुत कठोर rules जो हैं वो बनाए गए हैं कि औरतों को क्या करना है यानि कि वो क्या कर सकती हैं और क्या नहीं कर सकती severe restrictions on the activities that women can do even today और बहुत ज़्यादा बंदन जो हैं ऐसे हैं जिन पर औरतों की activities पर आज भी restrictions लगे हुए हैं पाबंदिया लगी हुई हैं they are not allowed to get go out of the house or mix with people freely और उन्हें अलाव नहीं किया जाता कि वो घर से बाहर जाएं और पुर्षों के साथ काम करें आजादी से very often employed women get paid much less than their male counterparts for the same amount of work done कई जगे ऐसा भी होता है कि जो men और women जो हैं वो एक जैसा काम करते हैं और दोनों को फिर भी salary के मामले में अगर बात करते हैं तो salary जो है वो बराबर की नहीं दी जाती और तो को salary जो है वो फुर्षों की बजभाएं कम दी जाती है तो इसमें gender जो prejudice थी उसके बारे में हमने पढ़ा कि औरते जो हैं उनको आज भी पूरसों की बज़ाए अगर rights की बात करते हैं तो बहुत कम rights जो हैं वो ऐसे मिले हुए हैं जिससे औरते जो हैं वो घर को चलाने वाली समझी जाती हैं हो मेकर समझी जाती हैं और उनको education से भी deny किया जाता है उनको अच्छी तरह से education भी नहीं दी जाती और उन पर और सारी restriction जो हैं वो लगी हुई हैं और यहां तक कि अगर और और पूरस men and women same kind work करते हैं तो भी उनको salary जो है वो बराबर की नहीं दी जाती और तो को salary जो है वो पूरसों की बजाए कम दी जाती है फिर है prejudice basis on religious धार्म के आधार पर भी prejudice लगी हुई होती है तो वो कैसे लगी हुई होती है sometimes कई बार क्या होता है people belonging to a particular religion वो किसी भी धर्म से related होता है consider others to be inferior और उसको inferior समझा जाता है दूसरों के जरीए माल लीजे कोई भी धर्म का कोई भी आदमी है तो वो दूसरे धर्म को अपने धर्म से inferior मानता है उसको छोटा समझता है they try to impose their thoughts and views on them और वे क्या करते है अपने विचारों को उन पर ठोपने की कोशिस करते है this is called religious prejudice इसी को religious prejudice कहा जाता है this often leads to violence and extreme hatred इससे क्या होता है violence बढ़ता है और extreme hatred बहुत ज़्यादा गहना जो है वो पैदा होती है तो religious prejudice में हमने पढ़ा कि कोई भी आदमी जो किसी भी धर्म से related है वो दूसरे धर्म के लोगों को अपने से inferior मानता है और अपने विचारों को उस पर ठोपने की कोशिस करता है जिससे violence और hatred जो है वो बढ़ जाती है फिर आता है prejudice basis on race, reason, caste race मतलब जाती once, reason, area, अक्षित्र, caste जाती तो इनके आधार पर भी prejudice जो है वो लगाई जाती है prejudice is based on region, race and caste एट्सेटरा prejudice जो है वो reason के आधार पर, race के आधार पर, caste के आधार पर होती है are deep rooted और ये बहुत ही deep rooted मानी जाती है people of the so-called superior caste consider people belonging to the other class inferior to them क्या होता है कि जो लोग उच जाती के हैं उची जाती से belong करते हैं, वो नीची जाती से related जो लोग हैं उनको inferior मानते हैं, काफी छोटा मानते हैं such an attitude leads to a lot of discrimination और इस तरह का जो attitude होता है वह है बहुत ज़्यादा discrimination जो है उसको लेकर आता है लोगों में बहुत ज़्यादा भेद बाओ जो है इसी कारण उत्पन होता है the unprivileged class is not allowed to mix up with the so-called superior class unprivileged unprivileged मतलब जिसको विशेशादिकार प्राप्ते ना हो तो वे विशेशादिकार जिनको प्राप्त नहीं है, वो क्या है? उनको जिनको विशेशादिकार प्राप्त नहीं है, वो उनको superior class के लोगों के दवारा क्या होता है? बहुत ही छोटा समझा जाता है, तो unprivileged जो होता है, ये होता है जिनको विशेशादिकार प्राप्त नहीं होते हैं, या lower caste के जो लोग होते हैं, उनको हम count कर सकते हैं इनमें उसके बाद है फिरी, an extreme form of discrimination is untouchability दूसरा क्या है, जो extreme form of discrimination क्या होता है, untouchability untouchability का मतलब होता है, छुआ छूत इसमें भी क्या होता है, जो superior class होती है, वो inferior class या जिसको मतलब हम ये मान सकते हैं जो lower caste के लोग हैं, वो अपने आपको छुने तक नहीं देते यानि कि अगर वो उनके किसी सामान को touch करते हैं, तो भी वो उनको hack देते हैं, तो इसी को untouchability का रूप दिया जाता है, कि जो भी superior class होती है या पिर जो high caste के लोग होते हैं, या superior caste के जो लोग होते हैं, वो inferior caste के लोगों के साथ क्या करते हैं? untouchability वाला behavior करते हैं, यानि कि उनको अपना सामान touch करने तक की permission नहीं होती similarly, some people consider their own region superior to the rest of the country इसी तरह क्या होता है, कुछ लोग जो हैं, वो अपने region को superior मानते हैं rest of the country, बागी बचे देश के compare के साथ there are still others who think that they are vastly superior than the rest of the population and try to dominate others क्या होता है, जैसे area wise भी बहुत ज्यादा conflicts जो हैं, वो सामने आते हैं और इसका reason यही होता है, कि जो लोग जिस area में रहते हैं तो वो दूसरे area को अपने area से inferior समझते हैं बेकार समझते हैं चोटा समझते हैं और इस तरह की जो notions हैं, इस तरह की जो उनकी धारणा है उससे क्या होता है, violent conflicts और एक्रिमनी among people belong to different communities जो अलग-अलग communities के लोग हैं, उनमें क्या आता है एक्रिमनी जो है, और violent conflicts जो है, वो हो जाते है इसमें क्या होता है, कि जो violent conflicts मतलब जिसमें हिंशात्मक जगड़े होते हैं और एक्रिमनी का मतलब होता है, एक्रिमनी कटूता या कड़वार्ट जो है, इनमें आ जाती है क्योंकि जब हम यह सोचते हैं, जैसे हम अपने जिस भी state से बिलॉंग करते हैं या जिस भी area से बिलॉंग करते हैं, अगर पॉज करोके हम गाउं का example लेते हैं कि हम इस गाउं से बिलॉंग करते हैं, तो दूसरे गाउं के बारे में अगर हमारी जो सोच है वो ये सोती होगी कि बही ये गाओं अच्छा नहीं है अगर हम ब्लोक लेवल की बात करते हैं डिस्टिक लेवल की बात करते हैं तो हम ही अपने स्टेट को अच्छा मानते हैं अपने डिस्टिक को अच्छा मानते हैं और दूसरे को इंफिरियर मानते हैं तो उससे क्या होता ह वाइलेंट कंफ्लिक्स और एक्रिमनी जो है वो लोगों के बीचे पाई जाती है तो रीजन वाइज भी बहुत से डिस्क्रिमिनेशन प्रीजिडिस जो है वो सामने आती है उसके बाद है स्टीरियोटाइज स्टीरियोटाइज में क्या है जिस्टो स्टीरियोटाइज का उसले होता है रूडी वादीता यानि कि जो प्रमप्राइज के अकॉरडिंग चलता है उसको हम स्टीरियोटाइज बोलते हैं तो sometimes we assign some qualities to a group के कई बार हम क्या करते हैं किसी भी group के लोगों की thereby forming a particular image of them उनकी एक image बना लेते हैं अब क्या होता है कि जब भी हम किसी भी quality को assign करते हैं किसी भी group of people के लिए thereby forming a particular image of them और उनकी जो particular image है उसकी forming करते हैं तो इस image और belief को जिस भी आदमी के बारे में हमने उसको किया है या group of people के बारे में किया है तो इस group को क्या करेंगे हम उसी के according काम करने को हम stereotype बोलते हैं यानि कि जैसे जैसे प्रंप्रा चली आ रही है पहले जो ये मना जाता था कि वह ये group ऐसा है ये आदमी ऐसा है और वैसे के उसी के according हम काम करते रहें यह आदमी ऐसा है, यह गुरुप जो है यह ऐसा है तो उसी के according काम करना पहले से ही जो thinking हमारी बनी हुई है उसी के according काम करना stereotype पही बाना जाता है तो इसमें कुछ ही example दिये हैं लिटल रोवन फेल टाउन एंड स्टार्टिड क्राइग. इज मदर पिग्ड हीम अप एंड कंसॉल हीम बाइसेंग देट बॉइस दोंट क्राइग. छोटा बच्चा रोवन जो है वो नीचे गिर जाता है और रोना सुरू कर देता है. तो उसकी मा बोलती है उसको कंसॉल करते हुए उसको सांतोना देते हुए उसको कहती है कि लड़कों की तरह रहो लड़कियों की तरह बॉइस डॉंट क्राइग यानि कि लड़के जो है वो लड़कियों की तरह नहीं रोते. रोने का काम जो है वो लड़कियों का है तो वो अपने लड़के रोहन को इस तरीके से समझाती है कि रोना जो है वो लड़कों के लिए अच्छा नहीं होता तो ये एक स्टेरियोटाइप बनी हुई है कि लड़का जो है वो रोता नहीं है तो इसलिए उसकी मा जो है वो उसको यही समझाती है कि लड़कियों की तरह माती रो लड़कियां रोती हैं उसके बाद है रिशी वांस तो लर्ण बात नट्यम अलोंग विड ही सिस्टर बट इस फादर डिस एगरी रिशी जो है वो भारत नाट्यम को सीखना चाहता है अपनी बैन के साथ ही लेकिन उसके पिताजी जो है वो उसको मना कर देते हैं इस बात से सहमती नहीं है इसमें भी ये stereotype बनी हुई है कि लड़के जो हैं वो भारत नाट्यम नहीं करते भारत नाट्यम नहीं सीखते और ये लड़कियों का काम है जो first example दिया है उसमें तो मा जो है वो बेटे को समझा रही है कि लड़कों को लड़कियों की तरह नहीं रोना चाहिए या लड़कियां जो हैं, वो रोती हैं, लड़के नहीं रोते हैं और दूसरे example में, जो रिशी वाला example दिया है उसमें ये का आ गया है, उसके पिताजी के दवारा के भातना ट्यम है वो लड़कियों का काम है, लड़कों का नहीं तो इस तरह की जो stereotypes हैं वो यहाँ पर दिखाई देती हैं When we stereotype people, we categorize them into certain groups तो जब यह stereotypes होती हैं, people के जब हम ही categorize करते हैं in certain groups में तो एक common example of stereotypes in the society is associating dolls, clothes, cooking, crying and shopping with girls तो कुछ stereotypes ऐसी बनी होई हैं कि जो dolls के साथ खेलना है, clothes के साथ खेलना है, cooking, crying यह सब लड़कियों का काम है And associating cars, outdoor games and bikes with bikes अगर outdoor games हैं और car से related कोई बात है, bikes से related कोई बात है तो यह काम लड़कों के समझे जाते हैं If a girl happens to love cars and bikes, we say that the girl has boy-like qualities अगर कोई लड़की cars को पसंद करती है, bike को पसंद करती है तो हम लड़की को यह कहते हैं कि इस लड़की में लड़कों जैसी quality दिखाई देती है Similarly, if a boy cries, we tell him not to cry like a girl इसी तरह अगर कोई लड़का रोना सुरू कर देता है, तो हम उसे कहते हैं कि लड़कीों की तरह रोता है तो यह हमारी stereotype बने होई है, कि भई लड़कीयां जो हैं वो कपडों के साथ, cooking के साथ और डॉल्स के साथ अपना काम करेंगी लड़के जो हैं वो दूसरे type का काम करेंगे और अगर लड़का रोता है तो उसको इस तरीके से समझाया जाता है कि लड़की जो हैं वो रोते नहीं हैं तो इस तरह कि जो stereotypes बने होई हैं वो हमारे सामने आती हैं stereotypes are unfair because they prevent us from treating people as unique individuals with different qualities, abilities, likes and dislikes तो stereotypes जो हैं वो हमें unfair करती हैं क्योंकि वे हमें रोकती हैं लोगों के साथ वेभार करने से individuals with different qualities, abilities, likes, dislikes prejudice, stereotypes and discrimination often lead to inequalities in society prejudice जो हैं यह सभी discrimination यह सभी क्या करते हैं हमारे समाज में inequality लेकर के आते हैं तो आज की वीडियो में हम ही इस lesson को यहीं तक पढ़ेंगे बाकी तो बचा पार्ट है उसको हमें next वीडियो में कल करेंगे Thank you